Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम आधुनिक nagpuri test series का एक टेस्ट को सॉल्व करेंगे जो कि मार्गदर्शन पब्लिकेशन का है। इसमें सौ प्रश्न है। तो आपको क्या करना है कि आपको भी पेन कॉपी लेकर पकड़ना है और देखना है कि कितना आपका सही होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है, जगन्नाथपुर कर मंदिर के कौन वंश कर राजा मन बनवाए रहे? तो जगन्नाथपुर मंदिर को किस वंश के राजा बनवाए थे? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? नागवंश के। आसान क्वेश्चन है, लेकिन ये जगन्नाथपुर लेख का क्वेश्चन है। जगन्नाथपुर मंदिर लेख जो है मनकेवरा भागवन में, उसी से ये क्वेश्चन पूछा गया है। उसमें एक ध्यान देने का चीज़ है कि जगन्नाथपुर मंदिर वाला जो लेख है उसके लेखक है भुवनेश्वर अनुज। क्या ध्यान दीजिएगा कि उसके लेखक है भुवनेश्वर अनुज और अनुवाद किए हैं शशिकला मिश्र। दोनों में बहुत ध्यान दीजिएगा, लेखक है भुवनेश्वर अनुज जगन्नाथपुर मंदिर वाला लेख का, और अनुवाद किए हैं शशिकला मिश्र। सात भाई एक बहन कहानी में के लहू के लुगा में पोछेक नीचा है ल। तो सात भाई एक बहन कहानी में कौन जो है लहू यानी कि खून को कपड़ा में नहीं पोंछना चाहता है? कौन ऐसा है? तो बहन। बहन जब कट गई थी साग काटते हुए तो वो खून को कपड़ा में नहीं पोंछना चाहती है, कहती है कि कपड़ा में पोंछेंगे तो भाभी लोग देख लेगी। नदी में एक घेंचा पानी रहे, प्रस्तुत वाक्य में एक घेंचा कौन तरह कर क्रिया विशेषण कर संबंध बताएला? तो नदी में एक घेंचा, घेंचा कहते हैं गर्दन को, तो नदी में एक गर्दन पानी रहे यानी कि था, तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका, हो जाएगा सी, परिमाणवाचक। परिमाण को बता रहा है एक घेंचा पानी यानी कि एक गर्दन पानी। अगला प्रश्न है, वर्ण और काल छंद शास्त्र में केकर भेद मानल जाए हैं? तो वर्ण और काल छंद शास्त्र में किसका भेद माना गया है? तो ये गावेक विधि कर यानी कि गाने का विधि का एक भेद माना गया है। नाच कर आधार पर केकर नामकरण होए है? तो पावस और उदासी तो नहीं होगा क्योंकि इसमें नाच उच नहीं होता है। ये विरह गीत है, आप पढ़े होंगे। उदासी जो कि गर्मी के ऋतु में, पावस वर्षा के ऋतु में, तो सही आंसर हो जाएगा खेमटा। अगला प्रश्न है, नाग वंशावली केकर कृति है के जेकर बारे में भुवनेश्वर अनुज लेख में बताए हैं? तो नाग वंशावली आप पहले भी jharkhandgk में भी पढ़े होंगे कि ये बेनीराम महथा जी का रचना है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बेनीराम। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी बेनीराम। पारंपरिक रूप में हमरे बीच शोक गीत से, से केकर संबंध है? शोक, शोक ये वाला शोक है, ये वाला शोक है नागपुरी में तालव्य स का धन सा हो जाता है ये वाला। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? शोक गीत कौन सा है? शोक गीत है उदासी। सही आंसर हो जाएगा उदासी। झंझाइन तो नहीं होगा कि ये बच्चों के जन्म के समय में गाया जाता है।
अगला प्रश्न है, तिरिया चरित कहानी में राजकुमार और राजकुमारी के बियाह होवल बाद दियो सुख से कहाँ रहना? तो तिरिया चरित कहानी में राजकुमार और राजकुमारी का जो विवाह हो जाता है उसके बाद दोनों सुख से कहाँ रहने लगते हैं? तो वो रहने लगते हैं राजमहल में। सही आंसर हो जाएगा राजमहल में। डोईसागढ़ में जगन्नाथ मंदिर बनवाए रहे के, यानी कि डोईसागढ़ में जगन्नाथपुर मंदिर कौन बनवाए थे? तो डोईसागढ़ में राजा रघुनाथ शाह का जो गुरु थे हरिनाथ, वही बनवाए थे जगन्नाथ मंदिर। जगन्नाथपुर मंदिर लेख का ये क्वेश्चन है। डॉक्टर कुमारी वासंती का लेख अनुसार कौन बात में अपार शक्ति छिपल है? तो डॉक्टर कुमारी वा-, वासंती का एक लेख है बनकेवरा भाग वन में, कौन सा लेख है? तो समय सोना है के। तो उसमें क्या बताया गया है कि किसमें अपार शक्ति छिपा हुआ है? तो समय में। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। हमरे कर भाषा में मुंह बोलता चित्र कौन गीत मन के मानल जाएला? तो मुंह बोलता चित्र किसको माना जाता है? लोकगीत को। सही आंसर हो जाएगा लोकगीत को। लेकिन लोकगीत को जोड़ती गीत भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, कहीं कहीं पर जोड़ती गीत भी लिखा हुआ मिलता है। 1917 कर रांची गजेटियर में के के नागवंशी परिवार कर खारपोशदार बताल जाए रहे जाए है। तो 1917 का रांची गजेटियर में किसको नागवंशी परिवार का खारपोशदार बताया गया है? तो ठाकुर एनी शाह को। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एनी शाह। जब राजा रघुनाथ शासन करत रहे तब उकर राजधानी का रहे? तो जब राजा रघुनाथ शासन कर रहे थे तब उनका रा-, राजधानी क्या था? तो उनका राजधानी था डोईसागढ़। डोईसागढ़ उनका राजधानी था। लेकिन बाद में क्या हुआ था कि एनी शाह अपना राजधानी को कहाँ ले गए थे? सतरंजी में, सतरंजी में ले गए थे। अगला प्रश्न देखेंगे, जे अव्यय संज्ञा चाहे सर्वनाम कर साथ जुड़ के उकर संबंध वाक्य कर दूसर शब्द मनक साथ बताए ना उके कौन व्याकरणिक इकाई कर रूप में जानल जाएला? तो जो संज्ञा चाहे सर्वनाम के साथ जुड़ के उसका संबंध वाक्य का दूसरा शब्द के साथ बताता है उसको क्या कहते हैं? व्याकरणिक इकाई के रूप में जाना जाता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? सही आंसर हो जाएगा इसको समुच्चय बोधक कहते हैं, समुच्चय बोधक कहते हैं। लेकिन इसको योजक भी कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन ऐसा दे दिया है, समुच्चय बोधक ही सही कीजिएगा, लेकिन इसी को योजक भी कहते हैं। इतना सा आपको ध्यान रखना है। इंग्लिश में इसको कंजक्शन कहते हैं, कंजंक्शन। बनकेवरा में कौन कवि आपन घरनी के अशांति और बेटा के भ्रष्टाचार बताए हैं?
तो बनकेवरा में कौन कवि है अपना घरनी यानी कि पत्नी को अशांति और बेटा को भ्रष्टाचार बताया है? तो ये पहले तो जानना होगा आपको कि ये किस कविता का है, किस रचना का है। तो विकट समस्या रचना का है, याद रखना। तो विकट समस्या के रचनाकार कौन है? तो काली कुमार सुमन। तो रचना और रचनाकार और कोई भी चीज़ पूछेगा बीच से तो आपको याद रखना है, कविता को अच्छे से समझना है। एक बार फिर से देख लीजिए प्लेलिस्ट में जाकर। मोय की आब राउरे के जायक देमू, चलू मोर सय महल में, ई कथन कौन कहानी से लेवल जाए है? मोय की आब राउरे के जायक देबू यानी कि मैं क्या अब आपको जाने दूंगा। चलू मोर सय महल में, चलिए मेरे साथ महल में, ई कथन कौन कहानी से, ये कथन जो है किस कहानी से लिया गया है? तो ये कथन लिया गया है आपको बन हरनी कर बेटा में। तो आप लोग कथा पढ़े होंगे तो आपको याद होगा कि रा, राजा जब हाथ पकड़ लेता है हिरनी का तो वो एक सुंदर रानी में बदल जाती है। उसी समय रानी बोलती है कि, राजा बोलता है कि अब मैं आपको नहीं जाने दूंगा, आप मेरे साथ महल में चलिए। तो फिर रानी अपना दुखड़ा बताती है, उसके बाद कुछ शर्त रखती है, ये आपको याद होगा। घड़ी घड़ी लोकगीत कर जे पंक्ति के दोहराए के गावल जाएला उके का कहल जाएला? घड़ी घड़ी लोकगीत का जिस पंक्ति को दोहराया जाता है और गाया जाता है उसको धुआ कहते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। राजा रघुनाथ शाह केकर बड़ भाई रहे? तो राजा रघुनाथ शाह किसका बड़ा भाई थे? एनीनाथ शाह, एनीनाथ शाह यानी कि एनी शाह का। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए इस सब टेस्ट सीरीज में क्या है कि एक ही चैप्टर से दस पंद्रह क्वेश्चन पूछ दिया है। तो मेरा भी टेस्ट सीरीज चल रहा है, ऐप में है, चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज भी है जो कि बहुत ही बेहतरीन है, और एक फुल लेंथ टेस्ट सीरीज है। पहले चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज लगाइए, फिर फुल लेंथ टेस्ट सीरीज लगाइए। Study pre question app play store से डाउनलोड कीजिए और वहाँ आपको टेस्ट लगाना है। कौन लोककथा में बूढ़ा घाघ कर चित्रण, बूढ़ा बाघ का चित्रण करल जाए है? तो बूढ़ा बाघ, बूढ़ा बाघ का चित्रण किस लोककथा में किया गया है? तो नावा चंद और गोपीचंद, भाई बहन तिरिया चरित हम लोग पढ़े हैं, इसमें नहीं किया गया है बूढ़ा बाघ का। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, देवल कोनो नहीं। अगला प्रश्न है, छोटकी बोहरिया कहानी में पहिल दिन कलवा तैयार करे जिम्मेदारी के के मिले मिलक? कलवा यानी कि दोपहर का खाना। तो पहला दिन किसको मिलता है? बड़की को, बड़की को मिलता है। उसके बाद मंझली, संझली, इस तरह से चलता है। बनकेवरा भाग वन में कौन इतिहासकार बोड़िया गांव का चर्चा विशेष रूप से कर रहे हैं? तो देखिए बोड़िया गांव का चर्चा कहाँ हुआ है? मदन मोहन मंदिर बोड़िया लेख जो है उसमें हुआ है। तो उसके लेखक कौन है, सब याद रखना होगा आपको। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सरयू महतो। सरयू महतो किए हैं बोड़िया गांव का चर्चा, क्योंकि वहीं मदन मोहन मंदिर बोड़िया है। नागवंशी राजा मन कौन जिला में जगन्नाथ स्वामी कर मंदिर बनवाए रहे?
तो नागवंशी राजा लोग किस जिला में जगन्नाथ स्वामी का मंदिर बनवाए थे? तो ये गुमला जिला में। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखेंगे, भला दुनिया में जितना विद्या आहे से सब के हम सीखिए सिराली और कोनो विद्या बाकी नखे, ई बात तिरिया चरित में केकर सामने कहल जाए है? तो किसका सामने कहा गया है, किसका सामने पूछ रहा है, देखिएगा ध्यान दीजिएगा। तो राजा बोल रहा था किसका सामने? रानी के सामने। यहाँ कंफ्यूज मत कीजिएगा। ई बात तिरिया चरित में केकर सामने कहल जाए है, किसका सामने में? तो रानी के सामने में। कौन बोला है? राजा। बुद्धि परीक्षा लागिन कौन लोक सुभाषित भाग कर उपयोग करल जाएला? तो बुद्धि परीक्षा के लिए साथ ही साथ मनोरंजन भी होता है उससे, तो किसका उपयोग किया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी। क्यों होगा? क्योंकि बुझव्वल का प्रयोग किया जाता है बुद्धि परीक्षा के लिए। तो सही आंसर होगा देवल कोनो नहीं। भाषा चाहे बोली में लोक मानस कौन लोक सुभाषित भाग कर व्यवहार बगरा करेला? तो भाषा चाहे बोली में लोक मानस जो है किस लोक सुभाषित का ज़्यादा व्यवहार करता है? बगरा कहते हैं ज़्यादा को। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? मुहावरा का ज़्यादा उपयोग होता है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नागवंशी मनक अड़तालीसवां राजा के रहे? तो नागवंश, नागवंशियों का अड़तालीसवां राजा थे राजा राम शाह। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। मुहावरा का संबंध वाक्य में कौन बात से जुड़ल रहेला? तो मुहावरा का संबंध वाक्य में किस बात से जुड़ा रहता है? तो कार्य व्यापार से। ये क्वेश्चन पे हम थोड़ा सा अध्ययन किए तो हम पाए कि भुवनेश्वर अनुज का बुक में ये लिखा हुआ है कि मुहावरा और कहावत में जब अंतर बताया गया है तो वहीं पर ये लाइन लिखा हुआ है कार्य व्यापार से, इसलिए इसको कहीं पर लिख लीजिएगा कि मुहावरा का संबंध कार्य व्यापार से है। आह्वान शीर्षक रचना कर काव्य विधा का है के? तो आह्वान शीर्षक रचना का काव्य विधा क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा गीत। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी गीत। अंगना नामक किताब का संबंध कौन तरह का साहित्यिक विधा से आहे? तो अंगना जिससे कि हम लोग को पांच लोक कथा पढ़ना है। कितना लोक कथा पढ़ना है सीजीएल में? पांच। तो कौन साहित्यिक विधा से है? तो लोकगीत तो नहीं है अंगना में, लोक सुभाषित भी नहीं है और लोक नाटक भी नहीं है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देवल कोनो नहीं, क्योंकि अंगना में लोक कथा है। राजा राम शाह कर बड़की रानी के रहे? तो राजा राम शाह की बड़की रानी कौन थी? मुक्ता देवी। याद रखिएगा मुक्ता देवी। ये सब क्वेश्चन हम बना दिए हैं, चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज आप लीजिए ऐप से, और चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज में हम बहुत ही मेहनत किए हैं, इसलिए उसको तो ज़रूर से ले लीजिए।
अगला प्रश्न है, आंबा मंजरे देखू मद भरे प्रस्तुत वाक प्रस्तुत काव्य पंक्ति का रचनाकार के है कहें? तो इस काव्य का रचनाकार है नईमुद्दीन मिर्दाहा जी। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखेंगे, लोक कथा के लिखे वाला विद्वान के कौन नाम से जानल जाएला? तो लोक कथा को तो कोई लिखा नहीं है, तो उसका संकलन किया जाता है। कभी भी लोक कथा का संकलन किया जाता है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? संकलनकर्ता। देवल मुहावरा कर सुपट माने बताओ। कौड़ी कर तीन होवे, कौड़ी कर तीन होवे क्या हो जाएगा? आसान है, जल्दी से बताइए। तो ये हो जाएगा कोनो काम करनी होवे, यानी कि किसी काम का नहीं होना, उसको बोलते हैं कौड़ी कर तीन होवे। संज्ञा मनक विशेषता बताए वाला पद के का कहल जाएला? तो संज्ञा चाहे सर्वनाम का विशेषता बतना, बतलाने वाला पद को विशेषण कहते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा? विशेषण। बनकेवरा भागवन कर कौन रचना में कवि कहे ना कि जिंदगी उसने सिराए जाए जैसे शीतक बूंद सिरायला। सिराए यानी कि खत्म होना। तो किस रचना में बताया गया है? तो शीतक बूंद। शीतक बूंद रचना में क्या बताया गया है कि जिंदगी जो है शीत के बूंद के जैसा है, ओस के बूंद के जैसा है और वैसे ही खत्म हो जाता है। लेखक कौन है? तो भुवनेश्वर अनुज। अगला प्रश्न देखेंगे, भुवनेश्वर अनुज का लेख कर अनुसार मुक्ता देवी कर कै गो बेटा रहे? तो भुवनेश्वर अनुज जी का लेख है, उसके अनुसार मुक्ता देवी के कितने बेटे थे? तो चार बेटे थे। सही आंसर होगा चार। ये जगन्नाथपुर मंदिर का ही है ये सब सारा क्वेश्चन, उसको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। मैं इकर उपाय करत हो कि कोई रावरे दियो के कष्ट नी देई, ई पंक्ति दियो कर माने आ है। तो अभी मैं जो जिस लोक कथा का जिक्र किया था वही लोक कथा से है। तो इसमें मैं इकर उपाय करत हो कि रावरे के केव रावरे दियो के कोनो कष्ट नहीं दे, यानी कि मैं इसका उपाय कर रहा हूँ कि आप लोग दोनों को कोई कष्ट नहीं देगा। तो ये कहते हैं, राजा कहते हैं, किन दोनों को कहते हैं? माए बेटा, यानी कि हिरनी जो एक रानी बनी थी और हिरनी का एक बेटा था, उन्हीं दोनों से राजा कहते हैं। तो बनहरनी का बेटा लोक कथा का ये वाक्य है, याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा। देवल मुहावरा कर सुपट माने बताओ। अगिया बैताल होए। अगिया बैताल होने का अर्थ होता है जरूरत से ज़्यादा बदमाश होना। सही आंसर हो जाएगा जरूरत से बगरा बदमाश होए, बगरा यानी कि ज़्यादा। राघव बाबू कौन कहनी कर पात्र है का जे बनकेवरा भागवन में छप है? तो राघव बाबू किस कहानी के पात्र हैं जो बनकेवरा भागवन में छपा है? तो नीम तीता। राघव बाबू किस कहानी के पात्र हैं? ये नीम तीता कहानी के पात्र हैं। लेखक कौन है? शकुंतला मिश्र।
डॉक्टर भुवनेश्वर अनुज का लेख अनुसार राजा राम शाह कर कै गो बेटा रहे? तो भुवनेश्वर अनुज जी का लेख है जगन्नाथ मंदिर, उसमें राजा राम शाह का कितना बेटा बतलाया गया है? तो दस बेटा, दस बेटा बतलाया गया है। लाल रण विजय नाथ कर कौन रचना में रणभेरी फूके कर बात करल जाए है? तो लाल रण विजय नाथ जी का रचना है, उसमें कौन सा रचना है? तो संगे चलब, संगे चलब है। सही आंसर होगा संगे चलब। नल दमयंती ब्याह शीर्षक रचना में कवि कै ठो छंद में गीत रचना के पूरा कर हैं? तो नल दमयंती विवाह शीर्षक रचना में कवि कितना छंद में गीत का रचना किए हैं? तो सही आंसर हो जाएगा इसका पाँच, पाँच पाँच ठो। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, साढ़े तीन गज ढाइब देल भाई मिली कांधे लेल राम नाम पुकारे, प्रस्तुत गीत पंक्ति कौन रचना से लेवल जाए है? तो हम पहले भी बताए हैं कि कविता को ध्यान से पढ़िएगा, कहीं से भी दो लाइन पूछ देगा। तो ये इसमें तो आसान ऑप्शन है, इसलिए कर पाइएगा। नीच करम, नीच करम कविता का है ये, और लेखक कौन है? तो धनंजय नाथ तिवारी। नागवंशी मनक पचासवां राजा के रहे? तो नागवंशियों के पचासवां राजा कौन थे? राजा रघुनाथ शाह। सही आंसर होगा रघुनाथ शाह। अगला प्रश्न है, देवल मुहावरा का सही माने बताओ। अकिल भिड़ाए, अकिल भिड़ाने का अर्थ होता है कि अकल से काम लेना। सही आंसर हो जाएगा अकल से काम लेना, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखेंगे, कौन कवि अपन रचना में कहे ना कि आपने नी खाए के ऊ हमरे के खियाए कर काम करेला? तो कौन सा रचना है? पूछ दिया है रचना और इसमें ऑप्शन में दे दिया है लेखक का नाम। तो रचना है माय कर दुलार, आपको याद होगा माय कर दुलार रचना में ऐसा कहा गया है, और लेखक कौन है? तो मनोहर मोहंती। सही आंसर क्या होगा? मोहन मनोहर मोहंती। ऐसे रचना होगा, सही आंसर होगा माय कर दुलार रचना। राजा रघुनाथ शाह कर राजकाल में उकर गुरु के रहे जेकर सहयोग से अपन राज्य में कै ठो मंदिर बनवाए रहे? तो राजा रघुनाथ शाह का राजकाल में उनका गुरु कौन थे? तो गुरु हरिनाथ, पहले ही आया है क्वेश्चन में, गुरु हरिनाथ। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, जाम डायर कहानी में बताल जाए है कि असम में गोटेक बयाल हाथी खुंद के मोराए दे रहे, ये बयाल हाथी के के खुंद रहे? तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? हाथी किसको खूंद के यानी कि पैर से ही करके मरा दिया था, तो ये हो जाएगा रतनी कर गोम के, यानी कि रतनी का आदमी को हाथी मरा दिया था आसाम में। आपको याद होगा कहानी है उसमें जाम डायर कहानी में बतलाया गया है। और जाम डायर कहानी के लेखक कौन है? तो सहनी उपेंद्र पाल नहन जी। अगला प्रश्न देखेंगे, नहन जी कर कहानी में तीन हजार कर जरिमाना ठोकेला केकर पर? तो नहन जी का कहानी में कितना बार तीन हजार का जुर्माना ठोका जाता है, किस पे ठोका जाता है? रतनी पर। सही आंसर हो जाएगा रतनी पर। हम सोचिला कि विद्या में हमरे बराबरी करैया दुनिया में कोई नहीं जनम है, हमार ले कोई बड़ होक उकर तो बातें रखे नखे होगा यहाँ पर, उकर तो बातें नखे। प्रस्तुत कथन कौन कहानी से लेवल जाए है? तो ये तिरिया तिरिया चरित लोक कथा में राजा बोलते हैं कि हम दुनिया का सब विद्या सीख लिए हैं, अब मेरे से आगे कोई नहीं है। जगन्नाथ परे विश्वनाथ शाही ठाकुरे नामक काव्य पंक्ति कौन रचना से लेवल जाए है? तो जगन्नाथ परे विश्वनाथ शाही ठाकुरे ये रचना लिया गया है झारखंड वंदना। सही आंसर हो जाएगा झारखंड वंदना, जिसके रचनाकार है मृत्युंजय नाथ शर्मा। सही आंसर हो जाएगा झारखंड वंदना। देवल में से कौन तत्सम शब्द है के? देवल में से तत्सम शब्द कौन है के? तो तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा इसमें से? सूर्य, सूर्य। अगला प्रश्न है, धक धूमर सेमर फूल माघ फागुन दिने प्रस्तुत काव्य पंक्ति में धक धूमर कर का मतलब होएला? तो धक धूमर सेमर फूल माघ फागुन दिने, धक धूमर कहते हैं झोंका झोंका यानी कि झोपा झोपा फूल, झोपा झोपा यानी कि गुच्छा गुच्छा फूल को बोलते हैं झोपा झोपा फूल। गुच्छा फूल कैसा गुच्छा गुच्छा में रहता है उसी को झोपा झोपा फूल कहा जाता है। तिरपन का होगा सी। गुणवाचक विशेषण कर मिलान करो। अच्छा, इसमें गुण नहीं होगा, इसमें विशेषण का मिलान मिलान करना है। तो गुणवाचक विशेषण कौन हो जाएगा? इसमें जो आपको सही लगता है उससे पहले स्टार्ट कीजिएगा। तो गुण क्या है? तो गुण हो जाएगा नीमन, नीमन बनता है, बहुत सीधा बनता है, इस तरह से बोला जाता है। ठाव यानी कि जगह, जगहवाचक कौन हो जाएगा? तो ऊपरे, ऊपर जो है ठाववाचक हो जाएगा। दशा, दशा क्या हो जाएगा? रोगाल, रोगाल शरीर है तो वो दशा हो गया। समय क्या हो जाएगा? अड़बेरिया। तो इसको मिला दिए हैं, आप देख लीजिएगा कौन आंसर हो। गुण हो जाएगा नीमन, ठाव यानी कि जगह हो जाएगा ऊपरे, दशा यानी कि रोगाल, और समय यानी कि अड़बेरिया। अड़बेरिया बेरा कहते हैं दोपहर के बाद का समय को। पद्य भाग में संकलित रिंगचिंगिया नामक रचना कौन साहित्यिक विधा में आहे? तो रिंगचिंगिया जो है कविता है। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी कविता, लेखक है प्रफुल्ल कुमार राय। राजा रघुनाथ शाह का छोट भाई के रहे? तो राजा रघुनाथ शाह का छोटा भाई कौन थे? तो छोटा भाई थे एनी शाह। सही आंसर हो जाएगा एनी शाह।
जखम कहानी में भौजी कर दियो बेटा केकर संगे गुजरात चल जाए ना। जखम कहानी में भौजी का दोनों बेटा था वो किसके साथ गुजरात चल जाता है? तो सरदार के संगे, गांव का सरदार के साथ वो लोग कहाँ चल जाता है? गुजरात चल जाता है। देवल मुहावरा कर सही माने बताओ। अरई मारे, अरई मारे क्या होता है? तो अरई मारे होता है संबंधित बात में उसकाय के लड़ुआए, किसी किसी बात में किसी को उकसा देना और उसको लड़वा देना, उसी को कहते हैं अरई मारे। अगला प्रश्न है, सुमंगली शब्द में कौन उपसर्ग कर व्यवहार होए है? तो सुमंगली शब्द में कौन उपसर्ग का व्यवहार हुआ है? तो सु, सही आंसर होगा ऑप्शन बी। आसान क्वेश्चन है। शिव अवतार चौधरी कौन युद्ध कर वर्णन अपन काव्य में कर हैं? तो शिव अवतार चौधरी चौधरी जो है किसका किए हैं, किस युद्ध का वर्णन अपना काव्य में किए हैं? तो बांग्लादेश का मुक्ति संग्राम का किए हैं। रचना क्या है? परमवीर अल्बर्ट एक्का। अगला प्रश्न देखेंगे, जगन्नाथ मंदिर लेख अनुसार राम शाह कर बाद राजा के बनले? तो जगन्नाथ मंदिर लेख जो है उसके अनुसार राम शाह के बाद राजा बनते हैं रघुनाथ शाह। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखेंगे, रानी बगीचा सेंदुरिया अम्बा कतई लाले लाल प्रस्तुत काव्य पंक्ति में सेंदुरिया कौन तरह का विशेषण है के? तो सेंदुरिया किस तरह का विशेषण हो जाएगा? ये गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? गुणवाचक। अगला प्रश्न देखेंगे, कवि धनंजय नाथ तिवारी हमरे के बनकेवरा भागवन में अपन रचना से का संदेश देख चाहे ना? तो कवि धनंजय नाथ तिवारी हमरे के, हम लोगों को बनकेवरा भागवन का रचना से क्या संदेश देना चाहते हैं? तो क्या करना, अच्छा काम करने का। क्या देते हैं संदेश? अच्छा काम करने का संदेश देते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बेस कर्म, अच्छा कर्म करने का संदेश देते हैं। नीच कर्म रचना है उसमें बताया गया है। द्वारिका नाथ सिन्हा कौन रचना में श्रृंगार रस कर सुंदर चित्रण कर हैं? तो बनकेवरा भागवन में द्वारिका नाथ सिन्हा का कौन सा रचना है? तो मैं बताया था कि चांद जो है द्वार में आके मुस्काता है, तो चांद मुस्काए, सही आंसर हो जाएगा चांद मुस्काए। मनोहर मोहंती कर रचना अनुसार कौन मुरुख दुख पाए के भी हमरे के जन्म देवेला? तो मनोहर मोहंती का रचना हम बताया माए का दुलार रचना है, तो उसमें कौन जो है बहुत ज़्यादा मुरुख कहते हैं, बहुत ज़्यादा को दुख पा के भी हम लोग को जन्म देता है, देती है, तो कौन है ये? माँ है। सही आंसर होगा माँ। बनकेवरा कर कौन कहानी में रेखा रानी एक चीज के किने कर विरोध करे ना, वो चीज क्या है क्या? तो बंगला कर सुख कहानी है, उसमें रेखा रानी जो है क्या चीज खरीदने का विरोध करती है? फ्लैट खरीदने का। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, फ्लैट किने।
जे लोक साहित्यिक भाग के अंग्रेजी में प्रोवर्ब कहल जाएला उके नागपुरी में कौन रूप में जानल जाएला? तो जिस लोक साहित्यिक भाग को अंग्रेजी में प्रोवर्ब कहा जाता है उसे नागपुरी में क्या कहा जाता है? तो उसे नागपुरी में कबनैत, कहावत और लोकोक्ति ये सभी कहा जाता है। इस तरह का ऑप्शन में ध्यान दीजिएगा, तीनों एक ही चीज़ है, कबनैत, कहावत और लोकोक्ति। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देवल सौभे। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रफुल्ल कुमार राय अपन काव्य रचना में केकर सुंदर चित्रण कर हैं? तो प्रफुल्ल कुमार राय जी अपना काव्य रचना में किसका सुंदर चित्रण किए हैं? तो इसमें किए हैं पेपला, पेपला का किए हैं, रिंगचिंगिया पेपला यानी कि कलरफुल पेपला बोले हैं। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पेपला कर। अगला प्रश्न देखेंगे, नगेरा कौन तरह का संज्ञा है के? नगेरा एक वाद्य यंत्र है, पीट कर बजाने वाला वाद्य यंत्र है, वाद्य यंत्र है। तो नगेरा क्या हो जाएगा? जातिवाचक हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। पूरा नगेरा जाति का बोध हो रहा है उससे। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। देवल में पानी का समानार्थी कौन नहीं होई? दिया हुआ में से कौन पानी का समानार्थी नहीं है? तो दिया हुआ में से कौन नहीं है? तो जल, अंबु और नीर ये तीनों पानी का समानार्थी है। तो सही आंसर हो जाएगा जलज। जलज ये कमल को कहा जाता है। से दिन कर रिंगचिंग, रिंगचिंगिया, फोन लगता है खराब हो गया है। से दिन कर रिंगचिंगिया पेपला कहाँ पावे कहाँ, इस तरह से है कविता में, रिंगचिंगिया कविता में। तो पेपला क्या है उसमें पूछ रहा है कि पेपला किसको कहते हैं। तो हम बताए थे उसमें पेपला तितली को कहते हैं और रिंगचिंगिया कलरफुल यानी कि रंगीन, तरह तरह का रंग का। तो सही आंसर हो जाएगा तितली। अगला प्रश्न है, मनोहर मोहंती नामक कौन कवि राग में अपन रचना बनकेवरा में संकलित कर हैं? तो मनोहर मोहंती जी का रचना है माय कर दुलार, वो किस राज राग में है? तो वो बंगला राग में है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? राग बंगला, बंगला रंग राग में। ज्ञान कर भंडार कौन लोक साहित्यिक भाग के कहल जाएला? तो ज्ञान का भंडार कौन लोक साहित्यिक भाग को कहा जाता है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? कहावत को। ज्ञान का भंडार कहावत को कहा जाता है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, जाम डायर कहानी में बुधनी केकर पर अछरंग लगाएला? तो जाम डायर कहानी में बुधनी के किस पर अछरंग लगाती है, यानी कि क्या बोल सकते हैं उसको, इल्जाम लगाती है। किस पे लगा देती है बुधनी? तो बुधनी रतनी पर इल्जाम लगाती है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए रतनी पर।
अगला प्रश्न देखेंगे, नागपुरी लोक साहित्य एवं पारंपरिक रूप में कैसन पावल जाएला? तो नागपुरी का लोक साहित्य है वह पारंपरिक रूप में कैसा पाया जाता है? तो अलिखित रूप में, इसका कोई लिखित रूप नहीं है, यह मौखिक रूप में चलते आ रहा है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B. अगला प्रश्न देखेंगे, ज्ञान और संस्कृति कर पहचान कौन लोक साहित्यिक भाग में बगरा देखल जाएला? तो ज्ञान और संस्कृति का पहचान जो है किसमें ज़्यादा देखा जाता है? तो लोक सुभाषित में। सही आंसर हो जाएगा लोक सुभाषित में। हालांकि लोकगीत में भी देखा जाता है, लेकिन इस तरह से ऑप्शन दे दिया है तो इसमें हो जाएगा लोक सुभाषित। बनकेवरा भागवान अनुसार बेनी बाबू केकर सुख लागिन बंगला किने चाहे ना? तो बनकेवरा भागवान में जो बंगला का सुख है पंचम साहू जी का लिखा हुआ, उसमें किसके लिए बंगला खरीदना चाहते हैं बेनी बाबू? तो अपनी पत्नी के लिए। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए गोमकाइन लागिन, यानी कि गोमकाइन यानी कि पत्नी के लिए। देवल में से कौन शब्द सही रूप में आहे? तो नागपुरी में कौन सा शब्द है जो सही रूप में है? तो इसका सही आंसर होगा हलुक। हलुक कहते हैं हल्का को नागपुरी में हलुक, हलुक लागत है यानी कि हल्का लग रहा है। मधुरता, संक्षिप्तता, सरलता और स्पष्टता केकर विशेषता है के? तो ये किसका है? ये भुवनेश्वर अनुज जी का बुक में इस तरह से दिया हुआ है डिफिनेशन। तो सही आंसर हो जाएगा कबनाइत का। सही आंसर होगा ऑप्शन ए कबनाइत। इके मोरावा इके जियाक नखे नी तो कतना के खाए जाए ई गांव में, ई संवाद बनकेवरा भागवान कर कौन कहनी से लेवल जाए है? देखिए इसमें कंफ्यूज कर जाइएगा। नीम तित्ता तो खैर चलिए नहीं, लेकिन जखम और बिसाही ये दोनों में बहुत कंफ्यूजन होगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ये बिसाही कहानी में है। बुक में शायद जखम दे दिया है लेकिन ये बिसाही कहानी में है। हम आपको बता देते हैं ये कब कहा गया है। बिसाही कहानी में जब उसको बिसाही बोल दिया जाता है तब उसको क्या है, एक जयराम नाम का रहता है, जयराम नाम का रहता है, वही कहता है। क्या कहता है? इके जियाक नखे इके मोरावा, नहीं तो ये पूरा गांव के खाए जाए, इस तरह से कहता है। कौन कहता है? जयराम कहता है। निज कर्म शीर्षक रचना कर मूल भाव का है के? तो निज कर्म रचना का मूल भाव क्या है? तो ये जीवन दर्शन। सही आंसर क्या हो जाएगा? जीवन दर्शन। निज कर्म लेखक कौन है? धनंजय नाथ तिवारी। अगला प्रश्न है, उतना बड़का आदमी मोर का हैसियत है, पैसा कौड़ी कर बात करके यार कर नजर में गिरतो का? प्रस्तुत संवाद में राघव बाबू यार के के बताए ना। यार यानी कि यार को हम लोग बोलते हैं ना यार दोस्त, उसी को यार लिखा है।
तो प्रस्तुत संवाद में राघव बाबू का दोस्त कौन थे? तो राजेश्वर सिंह थे। सही आंसर हो जाएगा राजेश्वर सिंह। उस, उन्हीं का बेटा से राघव सिंह जो है, राघव बाबू अपना बेटी का शादी करना चाह रहे थे। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रफुल्ल कुमार राय कर पद रचना में फूल सुंदरी बेरा सब गेलै कतई दूरे पंक्ति उद्धत आहे, फूल सुंदरी बेरा कर मतलब होएला। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? फूल सुंदरी का अर्थ हो गया सांझ पहर। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। बनकेवरा भागवन में छपल कौन कवि कर उपनाम जयनाथ है के? तो सही आंसर होगा इसका जयनाथ किसका नाम है? तो मृत्युंजय नाथ शर्मा, कवि को जयनाथ कहा जाता है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आपको बताना है कि इनका कौन सा रचना बनकेवरा भागवन में छपा है, मृत्युंजय नाथ शर्मा का। कमेंट बॉक्स में बताना है आपको। घाटोक धायर सिकरी जोरतक लील आकाश माझे प्रस्तुत काव्य पंक्ति में घाटोक धायर कर का मतलब होएला? कविता में हम बताए हैं बहुत अच्छा तरीके से कि घाटोक धायर, घाटो जो है एक चिड़िया है, चिड़ियों का क्या है, चिड़िया जब पंक्ति लगा के उड़ती है उसी को घाटोक धायर बोला गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? घाटो चराई कर धायर चरेक। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चील कौन तरह का लिंग है के? तो चील जो है किस तरह का लिंग है? तो चील हो जाएगा उभयलिंग। नागपुरी में ज़्यादातर जो भी है पशु पक्षी जानवर ज़्यादातर का क्या है, उभयलिंग है, जिसमें कोई लिंग पता नहीं चलेगा। कुकुर बोल दिए तो उभयलिंग हो जाएगा। नल दमयंती विवाह शीर्षक रचना में कौन काव्य विधा में आया है? तो नल दमयंती विवाह शीर्षक रचना है वह कौन सा काव्य विधा में है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा सी, गीत। सही आंसर हो जाएगा गीत। अगला प्रश्न है, बिसाही कहानी में कौन पात्र बाजार जाए से पहले सजे संवरे कर काम करेला? तो देखिए बिसाही कहानी में झिरगी नाम का कोई नहीं था, कोई पात्र नहीं था, कर्मी भी नहीं था, फुलमनी भी नहीं था। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी, बिरसी जो बाजार जाने के लिए तैयार हो रही थी और इतवारी का रास्ता देख रही थी। सुंदर कहानी में सुंदर के रुपया कर कमी नहीं रहे कब? सुंदर कहानी में सुंदर को रुपया पैसा का कमी नहीं रहने लगा कब? जब वह कंडक्टर बन गया था, बस का कंडक्टर बन गया था, तब उसको पैसों का कोई कमी नहीं हो रहा था। पनिहारिन शीर्षक रचना कौन राग में रचल जाए है? तो पनिहारिन शीर्षक रचना है वो किस राग में रचा गया है? झूमर। झूमर में कौन सा राग? राग जनानी झूमर में रचा गया है, याद रखिएगा। और पनिहारिन रचना के लेखक कौन है? तो महेश्वर दास मुसद्दी, महेश्वर दास गुप्ता मुसद्दी। जखम कहानी में भौजी के कै धौ जुर्माना भरवाल जा रहे?
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन पूछ सकता है। तो जख्म कहानी में भौजी को तीन बार जुर्माना भरवाया गया था, तीन धाव यानी कि तीन मर्तबा। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नागपुरी कर पहला धारावाहिक नाटक कौन है के? धारावाहिक नाटक, तो धारावाहिक नाटक कौन हो जाएगा? चोका बोका और कोका। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखेंगे, नवग्रह कौन तरह का समास है के? तो नवग्रह किस तरह का समास हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा द्विगु, द्विगु समास। तो नवग्रह किस तरह का समास है? तो द्विगु। उसके बाद बात से तो सोरा आना सुपट कहली संध्या माय, मुदा आप समय बदल गेलक। प्रस्तुत कथन में सोरा आना का बात के इंगित करेला? तो नीम तीता कहानी में ये ब-, लाइन लिखा गया है, तो ये क्या चीज़ को इंगित करता है? एक मुहावरेदार भाषा को इंगित करता है। कवि धनेंद्र प्रवाही अपन रचना में मातृभूमि कर माटी में का चीज़ के अनमोल माइन है? तो कवि धनेंद्र प्रवाही अपना रचना में मातृभूमि का मिट्टी में किस चीज़ को अनमोल माने हैं? तो किसको अनमोल माने हैं? तो प्राण को। सही आंसर हो जाएगा प्राण को। अध कपारी शब्द में अध का संबंध कौन रूप में आए है? तो अध कपारी में अध क्या हो जाएगा? उपसर्ग हो जाएगा। आसान क्वेश्चन है, तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी। परमवीर अल्बर्ट एक्का काव्य शीर्षक में युद्ध कर वर्णन कौन शहर से जुड़ल है? तो परमवीर अल्बर्ट एक्का काव्य शीर्षक में युद्ध का वर्णन जुड़ा हुआ है, वो किस शहर से है? तो ढाका। ढाका सिलहट बाजार, इस तरह से सुने होंगे। गणेश वंदना नामक रचना में कौन रचना कौन काव्य विधा में आए है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? गणेश वंदना गीत। ये कौन गीत है, कविता है? इस, ये इसी, इसी जो है टेस्ट सीरीज इसी में इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन इस तरह का क्वेश्चन जनरली पूछा नहीं जाता है। ह्रस्व वर्ण कर कौन कौन ध्वनि मनक व्यवहार नागपुरी भाषा में बगरा होवेला? तो ह्रस्व वर्ण का कौन कौन सा ध्वनि व्यवहार होता है नागपुरी भाषा में बगरा यानी कि ज़्यादा होता है, तो किसका ज़्यादा होता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ई उ अ। इसको याद रखिएगा, ई उ अ, इसका ज़्यादा, इस वर्ण का ज़्यादा व्यवहार होता है। और अंतिम प्रश्न है, स्रोत कर आधार पर नागपुरी में कै किस्म कर शब्द संपदा है? तो स्रोत के आधार पर नागपुरी में चार तरह के शब्द संपदा है, तो सही आंसर हो जाएगा चार तरह के। तो इस तरह से इसमें सौ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। आपका कितना सही हुआ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और जो लोग चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज से नहीं जुड़े हैं ज़रूर से जुड़ जाइएगा, क्योंकि उस बहुत ही बेहतरीन टेस्ट सीरीज है और उस पर हम पूरा मेहनत किए हैं, उसको बनाने में हम पूरा मेहनत किए हैं एक एक चैप्टर से, उसमें सारा डाल दिए हैं, बस लोक लोक संगीत का बचा हुआ है वो भी एक दो दिन में कंप्लीट कर देंगे। लोक संगीत में भी एक एक चीज़ का क्वेश्चन डालेंगे, जैसे डमकच का अलग टेस्ट रहेगा, झूमर का अलग रहेगा, जनानी झूमर का, फगुआ का अलग रहेगा। इस तरह से अलग से हम सबका क्वेश्चन कलेक्ट करके उसमें ऐप में डाल देंगे। तो आप ज़रूर टेस्ट सीरीज से जुड़िएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.